दोस्तों, मान लें किसी फैमिली में एक प्रॉपर्टी ज्वाइंट चली आ रही है और फिर आगे चलकर उस फैमिली में मेंबर ज़्यादा हो जाते हैं और उस Joint property का partition करने की नौबत आ जाती है। तो यहाँ पर सवाल आते हैं कि वह कौन सी प्रॉपर्टी है जिसका partition हो सकता है। फिर दूसरा सवाल यह भी आता है कि वह कौन लोग हैं जो कि partition का राइट्स रखते हैं, partition की डिमांड कर सकते हैं। फिर आगे यह भी सवाल आता है कि जब उस प्रॉपर्टी का partition होगा तो उसमें किन, किन्हें शेयर मिलेंगे, उनमें किन का राइट्स होगा। फिर आगे यह भी सवाल आता है कि उस प्रॉपर्टी का partition को पार्टी का partition करने का तरीका क्या है, यानी कि मोड्स क्या है, एक प्रॉपर्टी का partition कैसे हो सकता है। फिर एक सवाल यह भी आता है कि partition by metes and bounds क्या होता है। तो आज के वीडियो में मैं इन्हीं सब बातों की चर्चा करूंगा। तो आज का वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है, इसलिए वीडियो आपको स्किप बिल्कुल नहीं करना है और आपको आपने आखिर तक देखना है। और जाते जाते अगर यह वीडियो आपके लिए इम्पोर्टेंट लगे, महत्वपूर्ण लगे, तो आपको लाइक, शेयर और सब्सक्राइब भी करना है। अब partition यानी कि बंटवारा उसी प्रॉपर्टी का हो सकता है जो कि अनडिवाइडेड है, ज्वाइंट है, यानी कि वह प्रॉपर्टी जो ज्वाइंट चली आ रही है और वह अनडिवाइडेड है। मान लें अगर किसी फैमिली में कोई Ancestral property ज्वाइंट आ रही है तो आगे चलकर उस प्रॉपर्टी का डिवीजन हो सकता है, बंटवारा हो सकता है, partition हो सकता है। अब अगला सवाल यह आता है कि partition का राइट्स किसे है, यानी कि partition की डिमांड कौन कर सकता है। तो एक एचयूएफ में, एक ज्वाइंट फैमिली में जितने भी कोपार्सनर हैं, हर एक कोपार्सनर को partition का राइट्स है, वह partition की डिमांड कर सकते हैं। अब हिंदू सक्सेशन एक्ट में 2005 के अमेंडमेंट से पहले डॉटर्स को कोपार्सनर नहीं माना जाता था। तो 2005 से पहले डॉटर्स को partition की डिमांड करने का राइट्स बिल्कुल नहीं था। लेकिन उस वक्त अगर कोई भी कोपार्सनर partition की डिमांड करता था या फिर फैमिली के फैमिली के मेंबर्स के बीच partition जब भी होते थे तो डॉटर्स को उनका शेयर मिलता था। डॉटर्स को partition के डिमांड करने का राइट्स तो नहीं था, लेकिन जब भी partition होता था वहां डॉटर्स को शेयर मिलते थे। लेकिन अब 2005 के अमेंडमेंट के बाद से डॉटर्स को भी कोपार्सनर बना दिया गया है और अब डॉटर्स भी किसी Joint property के partition के लिए कोर्ट जा सकती हैं, यानी कि partition की डिमांड कर सकते हैं। अब अगला सवाल यह आता है कि जब भी किसी प्रॉपर्टी का partition होगा तो उसमें किनके शेयर होंगे। तो यहाँ पर वह जितने भी व्यक्ति हैं जिन्हें partition का राइट्स है उन सभी को partition में शेयर मिलेगा, यानी कि उन सभी का राइट्स उस प्रॉपर्टी में partition के बाद होगा। अब जो अगला महत्वपूर्ण सवाल है कि आखिर partition कैसे हो, यानी कि एक जॉइंट प्रॉपर्टी का बंटवारा कैसे हो। तो यहाँ पर जब भी कोई एक कोपार्सनर partition की डिमांड करता है किसी जॉइंट फैमिली में उस प्रॉपर्टी को बंटवारे की डिमांड रखता है, तो उसी वक्त से वहाँ पर उस फैमिली का जो है स्टेटस ज्वाइंट नहीं रह जाता। अब अब partition यानी कि प्रॉपर्टी का बंटवारा कोपार्सनर के बीच एग्रीमेंट के थ्रू भी हो सकता है, यानी कि वो सारे कोपार्सनर partition डीड के थ्रू उस प्रॉपर्टी का बंटवारा कर सकते हैं और अपना अपना शेयर अलग वो कर सकते हैं। फिर एक दूसरा मोड यह भी है कि अगर कोपार्सनर्स आपस में एग्री ना हो, एग्री partition डीड के थ्रू एग्री ना हो बंटवारा करने को, तो कोई भी एक कोपार्सनर या एक से ज़्यादा भी कोर्ट जा सकते हैं, उस प्रॉपर्टी के डिवीजन के लिए, बंटवारे के लिए कोर्ट जा सकते हैं और वह कोर्ट में मुकदमा फाइल करेंगे suit for partition. अब जैसे ही कोई एक कोपार्सनर कोर्ट में मुकदमा फाइल करता है, वहाँ पर सिवरेंस ऑफ स्टेटस प्रॉपर्टी उसी वक्त ज्वाइंट नहीं रह जाती, यानी कि उसी वक्त उस प्रॉपर्टी का नेचर ज्वाइंट नहीं रह जाता। यानी कि यह partition के लिए यह ज़रूरी नहीं है कि उस केस में डिक्री पास हो। डिक्री का मतलब ये होता है, डिक्री पास करने का मतलब ये होता है कि उस प्रॉपर्टी का प्रैक्टिकल डिवीजन हो, यानी कि फिजिकल डिवीजन उस डिक्री के अनुसार हो। तो दूसरा मोड हो गया कोर्ट में suit for partition के थ्रू। अब एक तीसरा तरीका यह भी है कि सारे कोपार्सनर मिलके उस प्रॉपर्टी के बंटवारे के लिए किसी आर्बिट्रेशन फोरम में जाएं या फिर किसी एक को आर्बिट्रेटर अपॉइंट करें और फिर वो उस प्रॉपर्टी का बंटवारा करे, डिवीजन करे। तो इस तरह से किसी प्रॉपर्टी का बंटवारा एग्रीमेंट के थ्रू यानी कि कोपार्सनर के बीच partition डीड के थ्रू हो सकता है। दूसरा तरीका है अगर कोपार्सनर आपस में एग्री ना हो तो वह कोर्ट में मुकदमा डाल सकते हैं suit for partition, यानी कोर्ट के डिक्री के थ्रू वह partition करा सकते हैं। और तीसरा तरीका है थ्रू आर्बिट्रेशन, यानी कि अगर कोपार्सनर्स चाहें तो वह उस जॉइंट प्रॉपर्टी का बंटवारा थ्रू आर्बिट्रेशन यानी कि आर्बिट्रेशन में रेफर कर उसका बंटवारा कर सकते हैं। तो इस तरह से ये तीन मोड हैं जिसके थ्रू किसी भी Joint property का partition हो सकता है। तो partition यानी बंटवारे के दौरान एक टर्म और आता है, वह है partition by metes and bounds.
तो, तो अब हम समझेंगे कि, कि एक partition और partition by metes and bounds दोनों में क्या फ़र्क है और दोनों का मतलब क्या है। तो एक जनरल टर्म में partition का मतलब है कोपार्सनर के बीच सेवरेंस ऑफ स्टेटस, यानी कि एक Joint property में कोपार्सनर्स के शेयर को असर्टन करना, फिक्स करना कि उस Joint property में किस कोपार्सनर का कितना शेयर होगा और क्या होगा। तो जब, तो जब एक Joint property में कोपार्सनर्स के शेयर को असर्टन कर दिया जाता है, फिक्स कर दिया जाता है, तो वहां पर उसे कहते हैं उस प्रॉपर्टी का partition हो गया और अब वह प्रॉपर्टी ज्वाइंट नहीं रह गई। हालांकि एक partition के बाद भी, यानी कि सेवरेंस ऑफ स्टेटस प्रॉपर्टी में उस को-शेयरर के शेयर को फिक्स करने के बाद भी वो सारे कोपार्सनर चाहें तो वह इकट्ठा रह सकते हैं, प्रॉपर्टी को इकट्ठा रख सकते हैं, लेकिन वहां पर जो वह प्रॉपर्टी है उसका नेचर Joint property से जो उनकी ऑनरशिप है वह को ऑनरशिप में हो जाएगी, यानी कि अब उनका शेयर उस प्रॉपर्टी में असर्टन हो गया है, अब भले ही वह वहां पर ज्वाइंट रह रहे हों। तो जब किसी Joint property में कोपार्सनर का शेयर असर्टन हो जाए, यानी कि ईच एंड एवरी कोपार्सनर के शेयर फिक्स हो जाए, तो वहां पर हम कह सकते हैं कि उस प्रॉपर्टी का partition हो गया और अब वह सारे कोपार्सनर उस प्रॉपर्टी के को ऑनर हो गए। फिर जब आगे चलकर उस प्रॉपर्टी का उन को ऑनर के बीच यानी कोपार्सनर के बीच फिजिकल डिवीजन हो जाता है, यानी कि एक्चुअल फिजिकल डिवीजन हो जाता है उन, उस फिक्स किए गए शेयर के अनुसार, तो हम कह सकते हैं कि वहां पर partition by metes and bounds हो गया। तो partition by metes and bounds का मतलब होता है कि को शेयरर्स के बीच प्रॉपर्टी का फिजिकल डिवीजन होना, यानी कि फिजिकल और एक्चुअल डिवीजन होना, तो वहां पर हम कह सकते हैं कि उस प्रॉपर्टी का partition by metes and bounds हो गया। तो इस तरह से जहां पर को ऑनरशिप है वहां पर सारे ऑनर्स के शेयर तो सर्टन होते हैं, लेकिन प्रॉपर्टी ज्वाइंट होती है। फिर अगर वहां पर ज्वाइंट ऑनरशिप है तो वहां पर जितने भी मेंबर हैं, जितने भी उसके ऑनर हैं, उनके शेयर सर्टन नहीं होते जब तक कि वहां पर partition ना हो जाए। अब मान लें किसी रजिस्टर्ड सेल डीड के द्वारा एक प्रॉपर्टी को तीन लोगों द्वारा ज्वाइंटली लिया जाता है और उस सेल डीड में उनके शेयर सर्टन है, तो यहाँ पर वो तीनों को ऑनर कहलाएंगे, ना कि ज्वाइंट ऑनर, क्योंकि यहाँ पर उन तीनों का शेयर जो है रजिस्ट्री के हिसाब से सर्टन है, फिक्स है। तो यहाँ पर अगर वह उस प्रॉपर्टी का डिवीजन चाहते हैं, बंटवारा चाहते हैं, तो वह जाएंगे partition by metes and bounds.
ना कि सिर्फ partition, क्योंकि उनके शेयर तो असर्टन है लेकिन उसका फिजिकल डिवीजन नहीं हुआ। तो वह उस प्रॉपर्टी के फिजिकल डिवीजन के लिए जाएंगे कोर्ट में और वहां पर मुकदमा होगा suit for partition by metes and bounds. तो इस तरह से partition by metes and bounds का मतलब होता है actual physical division of property, joint property. और सिंपल partition का मतलब होता है एक joint property में को पार्टनर्स के शेयर को असर्टन करना, फिक्स करना कि किस को पार्टनर का कितना शेयर वहां पर है। तो आज के वीडियो में इतना ही। मैं नेक्स्ट वीडियो में partition से रिलेटेड महत्वपूर्ण जानकारी लेकर जल्द वापस आऊँगा। तब तक के लिए धन्यवाद।